सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। प्रभु से प्रार्थना कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं सोनिया चौधरी और आप देख रहे हैं मेरे साथ Om proptech प्राइवेट लिमिटेड का यूट्यूब चैनल। RPS 08 साथियों, जो 5 जुलाई को अप्रॉक्स शुरू हुई थी और कल इसकी अंतिम तिथि है, यानी कि 23 अगस्त को लास्ट डेट होगी। ये अथॉरिटी ने भी एक नोटिस भेज दिया है कि कल की जो डेट है वो लास्ट डेट होगी। जो ड्रॉ है वो 10 अक्टूबर को होगा। ये सब लोग इसके बारे में जानते होंगे कि कब ड्रॉ होगा और कब लास्ट डेट है, लेकिन फिर भी आज लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में कृपया कर ना फॉर्म भरें, क्योंकि सर्वर बिजी हो जाता है तो किसी की पेमेंट अपडेट नहीं हो पाती है। अब तक जितने लोगों ने भर दिया है वो अब वेट करें 10 अक्टूबर तक का। कल लास्ट डेट होगी इसकी 23 अगस्त। बाकी साथियों, लगातार लोगों के क्वेश्चन है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, और अब 24 अगस्त जो है आगामी, उसमें जो उड्डयन मंत्री हैं वो भी यहाँ का पूरा दौरा करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर काम किया जा रहा है और जो अगले महीने ट्रायल की बात हो रही है सितंबर में, उसकी संभावनाएं हैं या नहीं। और वहीं दिसंबर में शुरुआत होने जा रही है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, रडार का काम हो रहा है, एटीसी टावर जो है उसका भी काम कंप्लीट हो चुका है। बाकी जो छोटे मोटे काम है अभी उसमें प्राधिकरण लगा हुआ है। दिन और रात मिलकर जितने भी कर्मचारी हैं, जितने भी लोग हैं, वहां पर अपना पूरा पूरा योगदान देकर और कोशिश कर रहे हैं कि जो तय समय है उससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जाकर नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत हो जाए। उसी को लेकर आज मैं हाजिर हूं। तो सबसे पहले एक बार डाल लेते हैं स्क्रीन पर नजर। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट केंद्रीय मंत्री जो हैं वो निरीक्षण करेंगे और दौरा करेंगे, जो 24 अगस्त है आगामी, यानी कि परसों। वहीं देखते हैं केंद्रीय मंत्री का दौरा और संभावित घोषणाएं क्या होंगी। केंद्रीय उड्डयन मंत्री राममोहन नायडू, आप देख सकते हैं 24 अगस्त को यमुना विकास प्राधिकरण का दौरा करेंगे और जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सारी चीजों का निरीक्षण भी करेंगे। बैठक और चर्चाएं इस दौरान, इस दौरे के दौरान केंद्रीय मंत्री यमुना प्राधिकरण के अधिकारियों के साथ बातचीत भी करेंगे, चर्चाएं भी करेंगे और सारी जानकारी भी उनसे लेंगे। संभावित घोषणाएं क्या-क्या हो सकती हैं बैठक में, उस पर भी देख लेते हैं एक बार। निरीक्षण के दौरान केंद्रीय मंत्री कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, घोषणाएं भी कर सकते हैं, जिससे एयरपोर्ट परियोजनाओं के भविष्य की दिशा तय हो सकती है। वहीं किस तरीके से टर्मिनल बिल्डिंग और एटीसी टावर का काम हो रहा है उसको भी देख लेते हैं। युद्ध स्तर पर निर्माण कार्य जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर करीब करीब 8000 कर्मचारी दिन रात लगकर वहां का काम करने में जुटे हुए हैं। टर्मिनल बिल्डिंग की स्थिति, बिल्डिंग का काम लगभग 90% पूरा हो चुका है और बाकी कार्य भी तेजी से लगातार चल रहा है। सितंबर के अंत में टर्मिनल बिल्डिंग का ट्रायल शुरू हो सकता है।
ट्रायल का महत्व, ट्रायल के दौरान यात्री सेवाएं, सुरक्षा प्रणाली, बैगेज हैंडलिंग और अन्य महत्वपूर्ण प्रणालियों का परीक्षण किया जाएगा, जिससे एयरपोर्ट का संचालन सुचारू रूप से किया जाए। ट्रायल का मतलब ये नहीं कि केवल फ्लाइट को टेक ऑफ और लैंड करने का ट्रायल होगा, हर तरीके से जो लगेज होता है वो कैसे कितने टाइम में पहुंचा सकते हैं, वो सारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, लोगों को जो जो सुविधाएं चाहिए यात्रा करते समय उन सबका ट्रायल होना है। तो उसी के लिए सितंबर के अंत तक सारी चीज़ों की तैयारियां हो रही हैं। वहीं air traffic control ATC tower का जो काम है, सिस्टम की स्थापना के बाद अब एयरपोर्ट में रडार लग, लगाने का काम चल रहा है। जो देरी हो रही है वो कहीं ना कहीं रडार की वजह से ही है, वरना जो शुरुआत थी वो सितंबर अक्टूबर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत थी, लेकिन अब सितंबर या अक्टूबर में ट्रायल की शुरुआत होगी। तो लगभग दिसंबर तक जो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका शुरू होना तय हो सकता है। रडार की महत्वपूर्ण और भूमिका क्या होगी? अगले तीस दिनों में रडार इंस्टॉलेशन का काम पूरा हो जाएगा, जो हवाई यातायात की निगरानी और नियंत्रण में अहम भूमिका निभाएगा। ये महत्वपूर्ण भूमिका होती है रडार की। सुरक्षा और संचालन, रडार सिस्टम की स्थापना से एयरपोर्ट के संचालन में सुरक्षा और भी मजबूत होगी, जिससे यात्रियों की जो यात्रा होगी, सेवाएं होंगी, उसमें सुधार होगा। क्षेत्रीय विकास और रोजगार के अवसर। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने के बाद केवल ये नहीं देखा जा रहा है कि केवल हमें यहाँ एयरपोर्ट की शुरुआत करनी है, यहाँ पे रोजगार हमें किस तरीके से लोगों को देना है, हमें अपने देश की आर्थिक स्थिति को कैसे मजबूत बनाना है, लगातार प्राधिकरण उस पर भी काम कर रहा है, जरूरी भी है। और रोजगार के अवसर यहाँ पर होंगे, यात्री सुविधाओं में कैसे कैसे सुधार किया जा सकता है उस पर भी पूरा का पूरा ध्यान देकर प्राधिकरण जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को शुरू करने में जुटा हुआ है। दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण जानकारी कि RPS zero eight जो नई स्कीम लगातार छाई हुई है हर जगह, दो लाख से ऊपर के आसपास एप्लीकेशंस जिसमें आ चुकी हैं और लगभग नंबर ऑफ प्लॉट्स केवल और केवल तीन सौ इकसठ। बहुत ज़्यादा मात्रा में लोगों ने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया है, लेकिन जितने प्लॉट्स हैं उतने ही लोगों के प्लॉट्स यहाँ पर निकल पाएंगे। वहीं जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जुड़ी बेहद अच्छी खबर, लोगों को डाउट भी है, कुछ लोगों का कहना है कि अप्रैल या मई तक जून होने की संभावना है, तो ऐसा नहीं है। वहीं लोगों का एक सवाल हर दिन है कि मैम अभी हमारा जो मार्केट है वो थोड़ा सा स्टेबल है, तो क्या हमें प्लॉट निकालना चाहिए या नहीं? तो देखो, जब थोड़ा सा मार्केट स्टेबल होती है तो उसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये मार्केट है, जब इतना ज़्यादा हाइक आया है तो थोड़ा नीचे आके मार्केट रुकनी भी चाहिए, वरना मार्केट क्रैश हो जाती है। लेकिन अभी समय बहुत अच्छा आने वाला है, आप अपनी प्रॉपर्टी को सेफ रखें। उसके बाद आप कुछ समय बाद जहाँ जब यहाँ चीज़ों की शुरुआत होने लगे उस, उस समय आप यहाँ से प्रॉपर्टी अगर निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ का भविष्य बहुत उज्जवल है। ना भी निकाले तो आपको कभी ये नहीं रहेगा कि हमने यहाँ पर प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट क्यों किया था। फिर मिलूंगी कुछ नई खबर और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए कोई भी जानकारी, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो नंबर हम हमेशा मेंशन रखते हैं स्क्रीन पर। आप लेती हूँ आपसे अनुमति और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।